My dear friends and family, मैं हूँ Ranjeet Kaur Adlakha, आपकी वेल विशर। आज का टॉपिक जिस पे हम बात करने जा रहे हैं वो है क्या नॉन लिविंग थिंग्स भी हमारे Thoughts और मेमोरीज़ को एब्जॉर्ब करती हैं, जो कि पिछले वीडियो में से आया है जिसमें मैंने ये बोला था कि चेयर, जब हम किसी भी पीस ऑफ फर्नीचर पे बैठ के चिंता करते हैं तो उसमें वैसे ही मेमोरीज़ आ जाती हैं और जब हम उस पर बैठते हैं तो वो हमारी स्किन के थ्रू हमारे mind तक वो मैसेज भेजती हैं कि हाँ this person is present here, अब इसको चिंता करनी है तो वही वाले केमिकल्स Release करो और हमें चिंता अपने आप होने लगती है, हम चाहें या ना चाहें। तो ये कैसे होता है, इससे पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। एग्जाम्पल वेरी कॉमन एग्जाम्पल जो कि हम सबके घर में हम सबने एक्सपीरियंस किया होगा कि आपने बात सुनी होगी कि बो, लोग बोलते हैं कि मुझे अपने ही बेड पे नींद आती है, मुझे दूसरी जगह जाके नींद नहीं आती है। तो ऐसा क्यों होता है? आ, ऐसा वो क्यों बोलता है कि मुझे यहीं नींद आती है, मुझे वहाँ नींद नहीं आती है, नई जगह पे जाके मुझे नींद नहीं आती? क्योंकि वो जिस जगह पे सोते हैं उस जगह पे उन्होंने अच्छी नींदें भी ली हुई हैं, उस अच्छी नींदों की एक्सपीरियंस जो है वो वहाँ पे बेड में मेमोराइज्ड है। जब आप उस पर लेटते हो, आपकी स्किन टच होती है तो वो जो चीज़ है आपके स्किन के थ्रू आपके mind को एक मैसेज देती है कि he is present here now और she is present here now, इसको सोना है तो आप ऐसे केमिकल्स Release करो कि इसको नींद आ जाए, तो उस बंदे को वहाँ पे लेट के नींद आ जाती है। सेम थिंग हैपेंस कि जब चिंता वाली जगह होती है कि आपकी वहाँ पे अगर वो मेमोरीज़ और वो Thoughts एब्जॉर्ब है और आप वहाँ बैठते हो और आप उसको टच करते हो तो स्किन के थ्रू ये मैसेज mind को जाता है कि अब इसको चिंता करनी है, चिंता वाले जो हैं केमिकल्स Release करो और आप चाहो या ना चाहो आपको चिंता होनी शुरू हो जाती है। तो this is the thing, but it is not only till कि ये फर्नीचर तक ही लिमिटेड है, ये फर्नीचर तक लिमिटेड नहीं है। ये चीज़ क्या है कि सबसे ज़्यादा फर्नीचर जो रखी रखा हुआ है हमने, पीस ऑफ फर्नीचर जो रखा है वो हमने रखा है ज़मीन पे, फ़र्श पे। जो ग्रेविटी फ़र्श पे है वो इन चीज़ों को एब्जॉर्ब करती है। जो जैसे जब हम खड़े होते हैं कहीं पे तो हमारे हील्स के थ्रू हमारी energy जो है वो अर्थ में जा रही होती है। अगर हम खुश हैं तो भी, और अगर हम नाराज़ हैं तो भी, और अगर हम किसी बैड मूड में हैं तो भी, जैसे भी जो भी हमारा स्टेट ऑफ mind है वो वैसे ही तरीके से अर्थ में जा रहा होता है। समटाइम it happens कि आप बहुत घूमते फिरते होते हो तो कहीं पे भी मेमोराइज नहीं होता, या अगर वो बहुत इंटेंस है तो वो हर जगह मेमोराइज हो जाएगा। लेकिन समटाइम it happens कि लोगों की हैबिट होती है कि वो हैबिचुअली किसी एक जगह पे जाके एक काम को करते हैं कि उसी जगह पे बैठ के डिस्कशन होता है घर का, या उसी जगह पे जाके वो खाना खाते हैं और खाना खाते खाते बात करते हैं और आपस में लड़ाई हो जाती है या एक्स वाई जेड कुछ पर्टिकुलर जगहें होती हैं जहाँ पे बैठ के रिज़ल्ट ऑलमोस्ट हमेशा सेम ही निकलता है। बहुत कम ऐसा होता है कि वहाँ से दूसरा रिज़ल्ट निकला है, क्योंकि उस स्पेस की मेमोरी जो है वो वही है कि इस जगह पे आए हैं तो लड़ना ही है। वो ब्रेन काम ही वैसा करता है, वो सामने वाला आंसर ही ऐसा देता है कि वो अल्टीमेटली चीज़ जो है वो गलत गलत जगह चली जाती है। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. आपको पता होगी ये बात कि पुराने ज़माने में हमारे घरों को कितना धोया जाता था, मतलब कि डेली उसमें धुलते ही थे घर, या वीकली धुला करते थे, या उनमें नमक के पोचे लगाए जाते थे, या फिर उनमें जो मिट्टी के घर होते थे उनमें उनके ऊपर वो पुताई करते थे, या जो भी उनके रिचुअल्स हुआ करते थे वो उनको करते थे। ये इसीलिए करते थे कि जो भी मेमोरीज़ हैं वो वहाँ से निकल जाएँ। अच्छी तो अच्छी तो अच्छी हैं ही हैं, लेकिन जो बुरी मेमोरीज़ हमारी life में इफ़ेक्ट कर रही होती हैं वो तो जानी बहुत ज़रूरी हैं। इसीलिए किसी भी अच्छे इंसिडेंट होने के बाद कभी भी घर को वॉश नहीं किया जाता है, और किसी भी ऐसे इंसिडेंट के होने के बाद जो हम नहीं चाहते हमारे घर में हो, घर को धोया जाता है कि ठीक है अब जो भी मेमोरीज़ वहाँ आई अब वो नेगेटिव मेमोरी, सैड मेमोरी जो भी थी वो वॉश होनी चाहिए। तो this was the logic behind कि पहले ज़माने में घरों को धोया क्यों जाता था। और अब हम सोचते हैं कि डिसइनफेक्टेंट से ही पोछा लगवा दिया तो वो मेमोरीज चली जाएंगी, ऐसा नहीं होता। उसको निकालने के लिए आप उसको या तो धो या तो वॉश करो, नहीं तो आप वहाँ पे नमक के पोचे लगवाओ, नहीं तो आप फिर थ्रू राइस अपने घर की क्लिनजिंग करो। राइस के बारे में भी मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि राइस के अंदर बहुत ज़्यादा नेगेटिव energy को एब्जॉर्ब करने की पावर होती है। इसीलिए हम जब पूजा करने लगते हैं तो पूजा से पहले पंडित जी हमारे हाथ में थोड़े से चावल और थोड़े सा पानी डाल के दो मिनट हमें बैठाते हैं और फिर बोलते हैं कि उसको ज़मीन पे छोड़ दो। तो ये इसीलिए होता है कि हम किसी भी स्टेट ऑफ mind में गुस्से में आए हैं, लड़के आए हैं, लेकिन पूजा करने के लिए आए हैं तो हमें अब अलाइन हो जाना चाहिए और पूजा में मन लगाना चाहिए। इसके लिए वो सबसे पहले हमारे हाथों में चावल और पानी देते थे। चावल भी बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेता है नेगेटिव energy को, और वाटर तो अल्टीमेट है, उसमें तो बहुत सारी क्वालिटीज़ होती हैं। और तीसरा जो चीज़ है जिससे कि आप अपने घर की क्लिनजिंग कर सकते हो, दैट इज़ लेमन. आप नींबू ले सकते हो, नींबू को आप अपने घर के जगह जगह कोने कोने में रख दो उसको अगर उसमें फंगस लग जाती है इट मीन्स कि वहाँ नेगेटिव energy थी, वो नींबू ने एब्जॉर्ब कर लिया, आप उसको डस्टबिन में डाल दो। और अगर वो पड़ा हुआ है, अच्छा है, ड्राई हो रहा है तो लेट इट गेट ड्राई, धीरे धीरे वो पड़ा पड़ा ड्राई हो जाएगा और वो फिर एकदम बहुत हल्का सा हो जाएगा, then you can pick it up. और अगर आप ये रेगुलर बेसिस पे करना चाहते हो आप रेगुलर बेसिस पे कर लो या जैसा भी, but it is very important कि आप अपने घर की एनर्जीज़ को क्लीन करते रहो। जैसा कि कोई भी फर्नीचर है उसकी एनर्जीज क्लीन करने के लिए आप उसको शिफ्ट कर दो, उसको धूप लगवा दो। मतलब अगर आपको ऐसा है कि आप उसको धूप लगवा सकते हो, आप उसको धूप लगवा दो। जिस फर्नीचर को आप आइडेंटिफाई ऐसा कर जाते हो कि हाँ ये फर्नीचर ऐसा है, इस पे बैठ के मेरे यही Thoughts ट्रिगर होते हैं, तो उसको आप लेमन से, आइदर सॉल्ट से या राइस से, किसी भी चीज़ से आप उसकी क्लिनजिंग कर सकते हो, धूप में रख के उसकी क्लिनजिंग कर सकते हो, उसको शिफ्ट करके उसकी क्लिनजिंग कर सकते हो, उसको उस जगह से शिफ्ट कर दो जहाँ पे वो पहले पड़ा हुआ था। तो इन सब चीज़ों से हम बच सकते हैं। और ऐसी बहुत बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि हमारी life में होती हैं। हम जा जैसे ये हम सबको पता है कि हाँ हम अपने ही बेड पे नींद आती है, दूसरी जगह जाके नहीं आती है, लेकिन कभी इसकी डेप्थ में नहीं गए कि ऐसा क्यों होता है, ये मेमोरीज़ की वजह से एक्स वाई जेड किस रीज़न से होता है, हमने कभी इसकी डिटेल में जाने की कोशिश नहीं की। बट मेरा शौक़ है कि मुझे यही लगता है कि हर चीज़ का पता करना चाहिए। ऐसा जब भी कोई चीज़ यूजुअल होती है या अनयूजुअल होती है, मेरे साथ रिपीटेडली होती है, तो मुझे ये लगता है ऐसा क्यों हुआ, ये ऐसा अच्छा भी हो रहा है तो क्यों हो रहा है, और ऐसा नेगेटिव भी हो रहा है तो क्यों हो रहा है। Let me check that thing कि ऐसा क्यों हो रहा है। और अगर आप आप चाहते हैं कि मैं इस बारे में, अभी मुझे थॉट आया कि मैं इस बारे में एक सीरीज़ बनाऊं कि ऐसा क्यों है, आपने कभी सोचा ऐसा क्यों है, तो I love to do that. जैसे कि अभी अभी रिसेंटली मुझे एक वो याद आया कि जिस दिन माँ परेशान होती है उस दिन बच्चा भी बहुत ज़्यादा रोता है, तो ऐसा क्यों होता है। <laughs> If you are interested to know that please comment, नीचे आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। And share my video as much as you can, और see you again with new video with more interesting topics. And I wish, I pray and I I have faith that all of you are going to do all this things. आप प्रैक्टिकली करोगे इन सब चीज़ों को अपनी life में और अपनी life के अंदर बहुत सारे positive चेंजेस लेके आओगे और अपनी ज़िंदगी को बहुत सक्सेसफुल और बहुत प्रॉस्परस बनाओगे with lots of lots of lots of wishes. Thank you so much. See you again.